हाई दोस्तों, आज हम मनाने वाले हैं फादर स्टेश पहल केक, तो उसके लिए हमें चाहिए ओर रोल बिस्कट सेवन पैकेट्स, ऐसे टेन रुपीस वाले, इनो, दूथ, दो कप, चीनी, वन फोर्थ कप, और कोको पाउडर, दो स्पून, तो चलिए दोस्तों बनाना शुर बिस्कट क हम क्रीम निकाल देंगे, वाय फ़ल पॉर्चिन, दो देखें दोस्तों यहपेमे क्रीम अलग कर दिया हैं, तो अभी हम बिस्कट को थोगर से करें, घ्राइंट कर देंगे, तो अभी ग्राइंट हो चुका है, इसके हम ढालेंगे देज कब दूथ, तो अभी हम तो चलिए इसको हम अभी बड़ी से बोल में पूर कर देते हैं तो अभी हम इसको डाल देंगे वन पैकेट ऑफ इनो अभी हम इसको अच्छी तर से मिक्स करेंगे हमने इसके इनो इसलिए डाला है ताकि जो हमारा केक है वो फुल जाए यहां पर हने एक बटन में तेल ग्रीस कर दिया है इसको पर अभी हम डाल देंगे हमारा बटर पेपर जिसके ने डाल देंगे हम हमारा बैटर तो अभी हम इसको टैप कर देंगे यहां पी हमने बरतन करम कर दिया है इसके ने डाल दिया हमें हमारा सेंड को हमने डाल दिया है इसके अंदर पांच मिनिट के लिए अभी हम रख देंगे हमारे मोल्ड ऐसे और फिर कवर लगा देंगे 20 से 25 मिनट के बाद हम इसको चेक करेंगे तो अभी जो क्रीम है उसको हमें तुर से मिक्स कर देना है उसका ना अभी हम डाल देंगे 2 से 3 स्पून मिल्क और अच्छे तरह से मिक्स कर देंगे तो देखिए दोस्तो अभी हमारे जो केक है उसका क्रीम तैयार है तो देखिए दोस्तो अभी 20 मिनट हो चुका है क्याप को हम निकाल देते हैं एक बार हम चेक कर लेते हैं टूट्टिक से देखिए दोस्तों ये क्लियर है इसके मतलब है कि केक अभी हमारा तयार हो गया है चलिए इसको हम निकाल देते हैं बाहर इसको हम थंडा होए देंगे फिर हम बनाएंगे इसके फ्रोस्टिंग तो फ्रोस्टिंग मनाने के लिए हमें जाहिए शुगर वन फॉत कंप और कोको पॉडर दो स्पून तो चड़ी बनाते हैं आफ को पोटर लेंगे हम फिर उसके अंदर हम ढाल दिया one full cup sugar जिसका के हमने powder बना दिया है kosco powder लेंगे हैं इसके दंदे तो अब हम इसको अच्छे तरह से mix कर देंगे यह आप हमने कडाए गरम कर दिया है तो अब हम इसके और अजाल देंगे हमारा syrup यह मोटा होने तब हम इसको mix करते रहेंगे तो देखिए दोस्तू अभी ये ठिक हो चुका है, गैस को भी हम ओफ कर देते हैं, तो चली दोस्तू, हम अपने केक को बाहर निकाल देते हैं, प्लेट को ऐसे बस पलट देना है, बतन को पलट दिया, तो अभी हम हमारे केक को बीट से कट कर देते हैं, तो देखिए दोस्तू के रिकेम हमें किया कि अगर आपके पास और नहीं है तो आप डकलेट को ग्रेट करके उसको मे 키रेग करके भी कि सिरफ बना सकते हैं तो देखिए दोस्तों यह पर हम अपने केक को कैसे हमां पर यहां पर टो हमने वाइट चोकड़ट को demand कर दिया है और अभी हम इसको ऐसे साइड में लगा देंगे ये देखिए ऐसे तो यहाँ पे तो हमने वाइट चोलेट को पिगला के लव यू डायट लिख दिया है और फिर साइड में हमने सिल्वर क्रिस्टल स्पॉल लगा दिया है देखिए दोस्तो आप इसे कैसे भी सदा सकते हैं दोस्तो इसमें ज़्याद सामान नहीं लगता है और ये फटाफट बन जाता है तो दोस्तो इसको एक बार ज़रूर बनाईएगा दोस्तो प्लीज और फगेट तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब थैंक यू फो वच्छिं इस वीडियो और सब्सक्राइब